मेरा जो बेटा था वो एक टाइम में दो दो केले खाया जाया करता था। मैंने उसको छः महीने से खिलाना ही स्टार्ट कर दिया था। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से हाजिर हो गई हूँ आप सबके बच्चे के लिए एक हेल्पफुल वीडियो लेकर। फ्रेंड, जैसे कि आप आसपास के बच्चे देखते हो, उसका बच्चा हेल्दी है, उसके बच्चे का वजन सही है, लेकिन मेरा बच्चा इतना पतला क्यों है, मेरा बच्चा इतना कमज़ोर क्यों है, क्या दिक्कत है? आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ चीज़ों के बारे में बताने वाली हूँ जिससे आपके बच्चे का वजन सर्दियाँ बढ़ जाएगा। जितना बच्चे का वजन एज के अकॉर्डिंग होना चाहिए, बच्चे का वजन वैसा ही रहेगा। आप लोग कमेंट्स करते हो ना कि बच्चा छः महीने का हो गया है, बच्चे को क्या क्या खिलाना स्टार्ट करना चाहिए, तो बस जो इस वीडियो में मैं चीज़ें बताने वाली हूँ वो खिलाना आप स्टार्ट कर दीजिए। आपका बच्चा प्रॉमिस है गोलू मोलू बनेगा, बच्चे का वजन सही बढ़ेगा। तो कौन सी वो चीज़ें हैं जानने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं तो इस वीडियो को आप लाइक जरूर कीजिएगा अगर वीडियो आपको अच्छा लगे, और अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं जल्दी से आज का वीडियो। तो फ्रेंड्स, पहली चीज़ है ड्राई फ्रूट्स पाउडर। आप बच्चे के लिए जैसे कि सारे तरीके के ड्राई फ्रूट्स मिलाकर एक पाउडर बना लीजिए। उसको आप या तो दूध में घोलकर बच्चे को खिला सकते हैं as a Cerelac, homemade Cerelac आपका बन जाएगा। इससे सर्दियाँ चुटकियों में बच्चे का वजन बढ़ना शुरू हो जाएगा। दूसरी चीज़ है बॉइल्ड आलू। आप बच्चे को आलू खिलाइए, देखते बच्चे का वजन कैसे नहीं बढ़ता, क्योंकि आलू में क्या होता है कि कार्बोहाइड्रेट होता है, वो कार्बोहाइड्रेट वजन बढ़ाने का काम करता है। तो बच्चे को इसे आलू बॉईल कर लिया आपने, उसको मैश करके थोड़ा-थोड़ा बच्चे को दीजिए। कुछ भी मिलाने की जरूरत नहीं है, नो सॉल्ट, कुछ भी नहीं, क्योंकि आलू में एक अपना ही नमक होता है, अपना ही एक नमकीन टेस्ट होता है। तो आप बच्चे को खिलाना स्टार्ट कीजिए, देखिए बच्चे का वजन कैसे नहीं बढ़ता। इसके बाद है तीसरी चीज़ केला। केला मैंने अपने बच्चों को बहुत खिलाया। फिलहाल मैंने ये सारी चीज़ें ही बच्चे को खिलाई हैं, लेकिन केला मेरा बेटा बहुत ज़्यादा खाता था, तो मेरे बेटे का वजन अच्छा खासा था, गोलू मोलू था। तो आप भी बच्चे को अपने केला खिला सकते हो, लेकिन ध्यान दें सर्दी जुकाम खांसी है तो बिल्कुल ना खिलाएं। लेकिन बच्चा जब ठीक है तो बच्चे को दोपहर के टाइम आप केला दे सकते हो। ना तो आपको एकदम से सुबह के टाइम देना चाहिए, ना ही शाम के टाइम देना चाहिए। दोपहर के टाइम आप बच्चे को केला खिला सकते हो। मेरा जो बेटा था वो एक टाइम में दो दो केले खाया जाया करता था, मैंने उसको छः महीने से खिलाना ही स्टार्ट कर दिया था, तो बच्चे का वजन सही रहता था। तो आप भी केला बच्चे को खिला सकते हो, केले बच्चे को काफ़ी पसंद आते हैं। इसके बाद चौथी चीज़ है, आप बिल्कुल पतली सी एक रोटी बना लीजिए, उसको अच्छे तरीके से मैश कर लीजिए और उसमें एक चम्मच घी या एक चम्मच बटर मिलाइए, ठीक है। उसको अच्छे तरीके से मिक्स करके वो बच्चे को थोड़ा-थोड़ा खिलाइए। बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, कसम से बच्चे को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। आप खिलाइए, बच्चे का वजन सर्दियाँ बढ़ना शुरू हो जाएगा और काफ़ी सारे न्यूट्रिशन भी बच्चे को मिलेंगे। इसके बाद है कौन सा नंबर है, पांचवा नंबर, आपको बच्चे को स्वीट पटेटो मतलब शकरकंद खिलाना है। जैसे कि शकरकंद को बॉईल कर लिया आपने, थोड़ा थोड़ा बच्चे को शकरकंद खिलाइए, पसंद आता है क्योंकि मीठा होता है, अच्छा लगता है बच्चे को। तो इससे भी क्या होगा कि बच्चे का वजन सर्दियाँ बढ़ेगा और बच्चे को काफ़ी सारे न्यूट्रिशन भी मिलेंगे। इसके बाद है कौन सी छठवीं चीज़, जैसे कि आप बच्चे को दलिया या खिचड़ी भी दे सकते हो। दलिया एकदम आपको महीन बनाना है, इतना ज़्यादा पका देना है, इतनी ज़्यादा सीटियाँ लगा देनी है उसमें कि वो एकदम से मिक्स हो जाए। वो आप अपने बच्चे को खिलाइए। हल्का सा दूध डाल के भी खिला सकते हो, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, बच्चा आराम से खाता है। एंड खिचड़ी बना के भी आप अपने बच्चे को खिला सकते हो, खिचड़ी भी बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है। नेक्स्ट चीज़, आप अपने बच्चे को ऊपर का जो फुल क्रीम दूध होता है वो ज़रूर पिलाइए, क्योंकि अगर आप बच्चे को आप काउ मिल्क देते हो या टोन मिल्क देते हो तो इनमें क्या होता है, फैट की मात्रा ख़त्म हो जाती है, तो ये बच्चे के लिए फ़ायदेमंद नहीं रहेंगे। अगर आपका बच्चा दुबला पतला है तो आपको बच्चे को फुल क्रीम दूध पिलाना चाहिए, ठीक है। इससे भी बच्चे का वजन सर्दियाँ बढ़ता है। इसके साथ ही बच्चा छः महीने का हो गया है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपना ब्रेस्ट मिल्क बिल्कुल बंद कर दें। ये चीज़ें तो थोड़ी-थोड़ी बच्चे को देती ही जाएं, हर दिन चेंज करके, लेकिन बच्चे को साथ में अपना ब्रेस्ट मिल्क भी देते रहें। इससे भी बच्चे का वजन सही रहता है, वजन टाइम पर बढ़ता रहता है और बच्चा दुबला पतला नहीं होता है। तो अगर आप जैसे कि ऑफिस वर्किंग नहीं है तो आप बच्चे को कंटिन्यू अपना ब्रेस्ट फीड भी दे सकती हैं, ठीक है फ्रेंड। सो ये ऐसी हेल्पफुल चीज़ें हैं जो आप अपने बच्चे को देते हैं तो इससे बच्चे का वजन चुटकियों में बढ़ेगा। आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आप इसमें से बच्चे को अभी क्या-क्या खिला रहे हो। तो मिलती हूँ आप सबसे अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड थैंक यू.